आप सुन रहे हैं Pure Zindagi. Let's uncomplicate, let's find out a balance of love and hate, good and bad, pity and great. नमस्कार, मैं हूं manojsrivastava और आज हम बात करेंगे morality, मोरल और ethics की। हम देखते हैं कि एक ही कानून कहीं तो अपराध नियंत्रण में कामयाब हो जाता है और कहीं किसी दूसरी जगह पर वही कानून बेकार साबित होता है। क्यों? कानून की तरह ही नियम, नैतिकता, संस्कार और धर्म जैसी चीजें भी किसी पर काम करती हैं और किसी पर काम नहीं करती। आखिर इसकी वजह क्या है? ऐसा इसलिए होता है कि आप कानून का पालन नहीं करते, सिर्फ कानून की नजरों से बचकर रहना चाहते हैं। नैतिक, संस्कारी और धार्मिक बनना नहीं चाहते, सिर्फ दिखना चाहते हैं। असल में आप भीतर से ये मानते ही नहीं हैं कि नैतिक होना, संस्कारी होना और धार्मिक होना फायदेमंद है और जरूरी है। मतलब आपकी नैतिकता, आपका धर्म और आपके संस्कार भीतर से खोखले हैं। तो जो चीज मिसिंग है, जो चीज आपके भीतर मौजूद नहीं है, जिसके ना होने से कानून, धर्म, संस्कार और नैतिकता जैसी चीजों में खोखलापन पैदा होता है, वो चीज है morality. क्या स्थिति वाकई इतनी विकट है कि हम सभी लोग इमोरल हो चुके हैं? जी नहीं। रिसर्चर्स का दावा है कि लोगों को ऐसा लगता जरूर है कि समाज में नैतिकता पहले के मुकाबले कम हुई है, लेकिन असल में स्थिति इतनी भी खराब नहीं है। इस एपिसोड में आगे हम समझेंगे कि इंसान का morality से क्या रिश्ता है। पहले यह समझते हैं कि morality असल में है क्या। हिंदी में morality, ethics और मोरल को एक ही अर्थ में लिया जाता है। हिंदी में इन सब के लिए सबसे करीबी शब्द है नैतिकता। धर्म, संस्कार, कानून सब नैतिकता के आधार पर ही बनते हैं। बिल्कुल आसान शब्दों में कहें तो नैतिकता हमारा वो सेंस है जो हमें बताता है कि क्या सही है और क्या गलत है। मतलब हमारा दूसरों के प्रति जो व्यवहार है उसमें क्या उचित है और क्या उचित नहीं है, और हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। हर इंसान के मोरल अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन आप किसी ऐसे इंसान की कल्पना नहीं कर सकते जिसके भीतर कोई मोरल है ही नहीं। हर इंसान के जीवन में कुछ ना कुछ मोरल जरूर होते हैं। कोई इसे मोरल कॉन्शियस कहता है, कोई इसे ईमान कहता है और कोई अंतरात्मा कहता है। लेकिन हमारे इंडिविजुअल मोरल समाज में कलेक्टिवली कैसे काम करते हैं, इसके डायनेमिक्स अलग हैं और ये एक अलग विषय है। हम इंडिविजुअल मोरल, व्यक्तिगत नैतिकता पर ही फोकस करते हैं।
पहला सवाल यह है कि हमारे भीतर morality क्यों होती है और हमारी morality बनती कैसे है। अभी तक की स्टडीज के हिसाब से हमारी नैतिकता के दो पहलू हैं, एक biological और दूसरा कल्चरल। मॉडर्न थिंकर्स मानते हैं कि morality या ethics की क्षमता इंसान के भीतर बायोलॉजिकली मौजूद है, लेकिन मोरल कोड्स कल्चर से तय होते हैं। चार्ल्स डार्विन मानते हैं कि इंसान और दूसरे जीवों के बीच सबसे बड़ा अंतर मोरल कॉन्शियस का है। डार्विन ने लिखा है कि I fully subscribe to the judgement of those writers who maintain that all the differences between man and the lower animals, the moral sense और conscience is by far the most important. मतलब इंसान के भीतर कुछ biological फीचर्स हैं जो मोरल बिहेवियर का ग्राउंड तैयार करते हैं। ये फीचर्स क्या हैं? ये फीचर्स हैं हमारी सोचने समझने की क्षमता, जिसके चलते इंसान अपने व्यवहार के कॉन्सिक्वेंसेस को समझ सकता है। हम जानते हैं कि हम जो कर रहे हैं दूसरों पर या खुद हमारे ऊपर उसका क्या असर होगा। दूसरा, हम वैल्यू जजमेंट कर सकते हैं। किसी भी चीज का, किसी भी बात का या किसी भी सिचुएशन के वैल्यू का अंदाजा हमें पहले से हो सकता है। और तीसरा, इंसान अलग-अलग ऑप्शंस के बीच अपना चुनाव कर सकता है, निर्णय ले सकता है। मतलब हम पहले से जानते हैं कि ऐसा करने से ऐसा होगा, जो होगा उसका प्रभाव भी हम पहले से समझ सकते हैं और अपनी इन क्षमताओं के कारण हम निर्णय लेने में सक्षम हैं। इसलिए इंसान के भीतर एक क्षमता होती है कि वो एक मोरल कोड ग्रहण कर सके। अब सवाल यह है कि मोरल कोड क्या होगा, कैसे तय होगा कि क्या सही है और क्या गलत। इसमें कल्चर का बड़ा रोल होता है। कल्चर का मतलब है किसी समाज में मौजूद बिलीफ्स, वैल्यूज, ट्रेडिशंस और प्रैक्टिसेस। भाषा, धर्म, खाना पीना, कला, संगीत, ज्ञान, विज्ञान, दर्शन, सोशल तौर तरीके, ये सब कल्चर का हिस्सा हैं, जिसे इंसानी समाज एक से दूसरी पीढ़ी को सौंपते हुए आगे बढ़ता है। कल्चर पर इतिहास, भूगोल, वर्तमान और दूसरे कल्चर के साथ संपर्क का असर भी पड़ता है। इसलिए कल्चर स्टैटिक नहीं होता। कुल मिलाकर कल्चर एक कॉम्प्लेक्स सी खिचड़ी है जिसमें हम कुछ इनहेरिट करते हैं, कुछ सीखते हैं। इंसानी समाज किसी एक मोनोलिथिक कल्चर से नहीं चलता। दुनिया कल्चरल डाइवर्सिटीज और सब कल्चर्स का खजाना है। आप कह सकते हैं कि कल्चर दुनिया में इंसान के अगले पिछले सारे अनुभव और ज्ञान का निचोड़ होता है। कल्चर हमारा वो सॉफ्टवेयर है जिसके सहारे हम हार्डवेयर वर्ल्ड में नेविगेट करते हैं, फंक्शन करते हैं। हमारे मोरल कोड्स इसी कल्चर से निकल कर आते हैं। इंडिविजुअली हमारे मोरल कोड्स के तीन बड़े फीचर्स हैं।
पहला कि सही और गलत को लेकर हमारी सोशल एंकरिंग क्या है, हमें क्या लगता है कि हमारे समाज में क्या सही है और क्या गलत। दूसरा कि हम अपने मोरल सेल्फ के बारे में क्या धारणा रखते हैं, यानी हमने अपने स्तर पर क्या तय किया है। और तीसरा कि हमारे थॉट्स और हमारे एक्सपीरियंस एक दूसरे से क्या बातें करते हैं, यानी समाज में हमें एक मोरल कोड मिलता है जिसे हम अपने तरीके से समझते हैं और ग्रहण करते हैं। फिर हम व्यक्तिगत रूप से अपने लिए मोरल कॉन्शियस का निर्माण करते हैं और उसके बाद हमारे जो विचार बनते हैं उन्हें हम अपने अनुभव के आईने में देखते हैं और उसमें हेर-फेर भी करते रहते हैं। इस तरीके से हमारी एक मौलिक नैतिकता होती है, लेकिन अनुभव के आधार पर उसमें तब्दीलियां भी होती रहती हैं। ये हो गई व्यक्तिगत नैतिकता। लेकिन हमारा सामना व्यक्तिगत नैतिकता से कम और व्यावसायिक और सामाजिक नैतिकता से ज्यादा होता है, जिन्हें हम ethics कहते हैं। नैतिकता यानी कि morality और ethics में अंतर है। नैतिकता वो ड्राइविंग फोर्स और वो सेंस है जिसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम कुछ कोड्स बनाते हैं। उन कोड्स को हम ethics कहते हैं। एक तरीके से नैतिकता अगर आत्मा है तो ethics उसका शरीर। उदाहरण के लिए हम हर प्रोफेशन के लिए कुछ ethics बनाते हैं, जैसे कि डॉक्टरों के लिए ethics होते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए, वकीलों के लिए, सैनिकों के लिए, जर्नलिस्ट के लिए, तकरीबन हर प्रोफेशन के लिए ethics होते हैं। इसी तरह के बड़े कलेक्शन ऑफ ethics आपको धर्म के अंदर भी दिखाई पड़ते हैं। दरअसल हम अपने टाइम टेस्टेड ethics को ऑर्गेनाइज और प्रिजर्व करना चाहते हैं, इसलिए हम कानून बनाते हैं, संविधान बनाते हैं, रिलीजियस कोड्स लिखते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन ethics एंड कोड्स का पूरा तंबू हमारे इंडिविजुअल मोरल सेंस के बंबुओं पर टिका होता है। हर एथिकल वैल्यू को हमारे खुद के मोरल वैल्यू का सपोर्ट चाहिए होता है। जिसका मोरल कॉन्शियस ethics को सपोर्ट नहीं करता, उसके आगे ethics बेकार साबित होते हैं। मोरल कॉन्शियस एथिकल बिहेवियर का ड्राइवर होता है। अगर गाड़ी में ड्राइवर ना हो या पेट्रोल ही ना हो तो गाड़ी चलेगी कैसे? इंसान के मोरल कॉन्शियस का सामना वास्तविक जीवन से होता है। हमारे वास्तविक अनुभव उसे प्रभावित करते हैं। आज इंसान दबाव और तनाव से भरी एक कॉम्प्लेक्स ZINDAGI जी रहा है। इंसान एक सोशल एंटिटी भी है, एक इकोनॉमिक एंटिटी भी है और पॉलिटिकल एंटिटी भी है। Ethics, moral codes, social codes, laws, constitutions, ये सब दुनिया को नेविगेट करने में हमारी मदद करते हैं। ये एक रेस के तौर पर हमारे सर्वाइवल और प्रोग्रेस में हमारी मदद करते हैं। लेकिन हो सकता है कि इंडिविजुअल लेवल पर ethics और मोरल हमारे मटेरियल गोल्स के लिए बाधा लगे और हम उन्हें इग्नोर करें, और ये भी हो सकता है कि मोरल और ethics एक दूसरे से टकरा जाएं।
ethics और morality के बीच का अंतर समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। ऐसा एग्जाम्पल जहां ethics आपकी morality से टकरा रहे हैं। ये क्लासिक एग्जाम्पल है कुरुक्षेत्र के मैदान में अर्जुन की दुविधा। युद्ध के ethics कहते हैं कि वो हथियार उठाए और बाण चलाए। दूसरी तरफ उसकी पर्सनल morality कहती है कि इतने सारे लोग जिनमें कोई रिश्तेदार है, कोई मित्र है, कोई अनजान है, इन सबको मारने के बाद हासिल क्या होगा? आप कह सकते हैं कि युद्ध के मैदान में पर्सनल morality की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर अर्जुन वहां एक इंसान नहीं बल्कि एक ज़ॉम्बी के तौर पर युद्ध लड़ रहा होगा। एक जिंदा इंसान के भीतर morality का होना उतना ही स्वाभाविक है जितना उसकी सांसों का चलना। इसलिए अगर अर्जुन के भीतर morality नहीं होगी तो फिर ऐसे में वो युद्ध में भी क्यों उतरेगा? जब धर्म ही नहीं होगा तो खुद को धर्म युद्ध में क्यों ही झोंका जाएगा? मतलब morality नहीं है तो फिर ethics भी क्यों होंगे? फिर तो एनार्की होगी। अब अगर अर्जुन बाण चलाता है तो एथिकल तो होगा, लेकिन वो खुद अपनी नजर में मोरल नहीं रह जाएगा। दूसरी तरफ अगर वो युद्ध छोड़ देता है तो वो मोरल तो रहेगा, लेकिन वो एथिकल नहीं रहेगा। अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण ने इस उलझन से निकाला और इसी प्रसंग में गीता जैसे महान ग्रंथ का जन्म हुआ। गीता में मौजूद साइकोलॉजी पर मैंने एपिसोड नंबर 47 में एक podcast बनाया है, आप चाहें तो उसे सुन सकते हैं। लेकिन यहां पर हम morality को डिस्कस कर रहे हैं तो उसी पर फोकस करते हैं और मॉडर्न पर्सपेक्टिव पर रहते हैं। कई बार मोरल और ethics एक दूसरे से नहीं टकराते, लेकिन हमारे लक्ष्य से, गोल से टकरा जाते हैं। अगर कोई ज्यादा पैसा कमाना चाहता है या कोई भी चीज हासिल करना चाहता है, पद हासिल करना चाहता है, किसी इंसान को हासिल करना चाहता है और ethics उसमें बाधा बन जाते हैं, तब उसका मोरल कमजोर पड़ सकता है, या फिर ये कहें कि उसका मोरल कमजोर साबित हो सकता है। अगर बहुत से लोग ऐसा करते हुए दिखते हैं तो हमें लगता है कि मोरल की वजह से हम पिछड़ रहे हैं, हम वंचित रह गए हैं। ऐसी स्थिति समाज को क्राइसिस की तरफ ले जाती है। लेकिन सभ्यता के किसी भी बिंदु पर आप ये नहीं कह सकते कि मोरल्स खत्म हो चुके हैं। आजकल आपको तथाकथित आध्यात्मिक गुरु ये कहते हुए मिल जाएंगे कि मोरल का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, मोरल आपको कुछ नहीं दे सकते।
गीता के सुप्रसिद्ध श्लोक कर्मण्यवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन को भी व्यंग के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये दोनों धारणाएं गलत हैं। मोरल से हटना आपको व्यक्तिगत तौर पर कुछ समय के लिए भौतिक लाभ दिला सकता है, लेकिन लंबे समय में ये आपके लिए घातक साबित होता है, क्योंकि धर्म, दर्शन, आध्यात्म और विज्ञान सभी इसी निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि इंसानी जीवन जितना भौतिक संसार से संबंधित है, उससे कहीं ज्यादा आत्मिक अनुभवों से संबंधित है। morality आपके आत्मिक संसार की बुनियाद का पत्थर है। ये आपको प्रकृति की तरफ से मिला है। अपने आत्मिक संसार को स्वस्थ और सुंदर बनाए रखना आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। जानबूझकर बिना पर्याप्त मजबूरी के मोरल से समझौता करना लंबे समय में भारी पड़ता है। मोरल से मुंह मोड़ना मानसिक पीड़ा और मनोविकारों को बुलावा भेजना है। ये podcast बिना किसी व्यावसायिक लक्ष्य के सेल्फ स्टडी और नॉलेज शेयरिंग पर आधारित एक गैर पेशेवर प्रयास है। इसमें आपकी सहभागिता अपेक्षित है। कृपया podcast को सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करें। नमस्कार।